Hello guys, so last lecture I hope you remember हमने बात की थी Recursion के बारे में लास्ट क्लास में। Recursion के कॉन्सेप्ट को हमने देखा था, टाइप्स ऑफ Recursion पे हमने बात की थी, डायरेक्ट इनडायरेक्ट Recursion, और मैंने आपको एक एग्जांपल बताया था जहां पर हमने मेन को रिकर्सिव फंक्शन बनाया था, है ना। रिकर्सिव फंक्शन याद है, मैंने आपको बोला था कि जिस फंक्शन में हम Recursion अप्लाई करते हैं वो रिकर्सिव फंक्शन कहलाता है। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने मेन को रिकर्सिव बनाया और एक सिंपल सीरीज प्रिंट की थी वन टू टेन। लेकिन आप देखिए इस प्रोग्राम में एक लिमिटेशन क्या है कि यदि इस प्रोग्राम को मैं नंबर ऑफ टाइम भी रन करूंगा तो वो वन टू टेन ही प्रिंट करेगा, and that is an static output. तो यदि मुझे रिकर्सिव बेस्ड एप्लीकेशन बनाना है लेकिन डेटा यूजर से रीड करना है, मैं चाहता हूं कि मेरी सीरीज प्रिंट हो वन टू एन। तो अब यहां पर आप ध्यान से समझना, इस एग्जाम्पल में जो हमने लास्ट टाइम लिया था इसमें क्या ड्रॉबैक आएगा यदि मैं मेन में ही यूजर से डेटा रीड करूंगा, है ना। आप समझना इसको। मैं फिर से वही एग्जाम्पल लेता हूं, लेकिन अब हम क्या चाहते हैं कि प्रोग्राम हमारा वन टू टेन की बजाय one to N number print करे। ओके, तो वन टू एन प्रिंट करने के लिए मुझे यूजर से एन में एक नंबर रीड करना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, इंटीजर एन, एक वेरिएबल, चलो इसको तो एन लेते हैं, ठीक है, क्योंकि इसकी वैल्यू मुझे, और एक वेरिएबल हमने जैसे लास्ट टाइम लिया था static integer I equals to one, क्योंकि ये वैल्यू मुझे चेंज नहीं करना है। एन तो अभी आप खुद ही देखेंगे इस प्रोग्राम में प्रॉब्लम है, मतलब क्या प्रॉब्लम है वो हमें समझना है। अब मैंने एक नंबर एंटर किया, एंटर अ नंबर, ठीक है, scan F percentage D comma M percent of N. अब आपके पास एन में वो लिमिट है जहां तक आपको अपनी सीरीज प्रिंट करना है और ये रिकर्सिव बेस्ड एप्लीकेशन बनाना है। तो आप देखिए क्या प्रॉब्लम आएगी। मैंने फिर से कंडीशन लिखी, इफ आई, लास्ट टाइम हमने लिखा था ग्रेटर देन टेन, यहां पर मैंने लिख दिया ग्रेटर देन एन। यदि आई की वैल्यू एन से ग्रेटर है, again the same get C H exit zero, ठीक है, otherwise print F percentage D slash N comma I, I plus plus, and then again I call main inside a main. हमने दोबारा मेन में कॉल कर लिया, है ना। अब इस प्रोग्राम में क्या प्रॉब्लम है आप देखो, पहली बार जब आपने इस प्रोग्राम को रन किया, ठीक, तो आपका आई तो वन से इनिशियलाइज हो गया, नो इश्यूज, लेकिन ये आपने नंबर यूजर से एंटर किया है, स्कैनएफ स्टेटमेंट आपसे लिमिट मांगेगी, तो मैंने लिमिट दी मान लो टेन फर्स्ट टाइम। तो बच्चे लिमिट हम एक ही बार देते हैं, है ना, किसी भी प्रोग्राम में अगर आप सीरीज प्रिंट कर रहे हैं तो लिमिट आप एक ही बार दोगे, क्योंकि आपको उतने लिमिट तक अपनी सीरीज प्रिंट करना है। प्रोग्राम शुरू हुआ, one greater than ten, false, print F I, क्या प्रिंट किया इसने, वन, आई प्लस प्लस, आई कितना हुआ टू, स्टैटिक के कारण ये एक ही बार इनिशियलाइजेशन करेगा, लेकिन बच्चे नंबर तो ये मेरे से फिर से मांगेगा। अगेन प्रोग्राम आस्क मी एंटर अ नंबर, तो लिमिट मेरे से फिर से देनी पड़ेगी। तो आप किसी भी प्रोग्राम में लिमिट तो हमेशा एक ही बार देते हैं ना, जो नंबर हम यूजर से रीड करवाते हैं वो तो एक ही बार करवाते हैं।
तो इसीलिए हम क्या बोलते हैं, जब भी किसी फ़ंक्शन में आप Recursion अप्लाई कर रहे हैं तो कभी भी उस फ़ंक्शन में यूज़र से डेटा स्कैनिंग नहीं होती है। क्योंकि अगर आप यूज़र से डेटा स्कैन करवा रहे हैं तो आपका प्रोग्राम तो एवरी टाइम जितनी बार ये रोटेशन करेगा, हर बार ये आपसे यूज़र से डेटा मांगेगा। राइट तो आप हमेशा नंबर हम यूज़र को थोड़ी ना देंगे मतलब यूज़र हमेशा नंबर थोड़ी ना देगा। ये तो नॉन यूज़र फ्रेंडली प्रोग्राम बन गया। No one can like this application की सर आपको एक बार मैंने लिमिट दे दी है, यहाँ पर मैंने लिखा सपोज़ एंटर अ लिमिट तो मैंने एक बार अगर लिमिट दे दी है then why should I enter the limit again and again इससे बेटर है सर इसको लूप से बना लेते हैं। गॉट my point तो जब भी हम यूज़र से लिमिट लेते हैं तो हमेशा ध्यान रखना that function उस फ़ंक्शन को हम रिकर्सिव नहीं बनाते हैं। ठीक है तो फिर अब इसमें Recursion कैसे अप्लाई करेंगे? तो इसका सिंपल सा तरीका है, इसको रिकर्सिव ना बना के आप दूसरे फ़ंक्शन को रिकर्सिव बना लो और अपनी लिमिट वहाँ पे पास कर दो। देखो आप कैसे, अब हमारा मेन जो है वो नॉर्मल प्रोग्राम रहेगा, है ना, जहाँ पर हमने यूज़र से केवल लिमिट ली है, printf C L R S C R printf enter a limit. हम दो तीन प्रोग्राम देखेंगे, don't worry about that. Enter a limit, उसको हमने स्कैन किया, scan f percentage d comma ampersand of n. अब ये लिमिट आपके पास आ चुकी है। अब आपको इस लिमिट तक सीरीज़ प्रिंट करना है। ओके, तो यहाँ पर हमने क्या किया, एक सिंपल सा फ़ंक्शन, एनी फ़ंक्शन, मान लो मैंने डिस्प्ले नाम का फ़ंक्शन कॉल कर लिया, जिसको अब हम रिकर्सिव बनाएँगे और यहाँ से हमने अपनी लिमिट पास कर दी। अब चूँकि ये मेन रिकर्सिव नहीं है तो मैं नॉर्मली मेन का टर्मिनेशन अब अब हमारा मेन नॉर्मल टर्मिनेट होगा, मतलब फ़ंक्शन एन को लेके जाएगा, उसको एग्जीक्यूट करेगा, वापिस आएगा, get C H N main curly bracket close. ये मेरा नॉर्मल एग्जीक्यूशन है। अब अब ये जो डिस्प्ले है, ये हम हमारी चॉइस है कि अगर मुझे सीरीज़ प्रिंट करना है एन तक, तो डिस्प्ले को हम रिकर्सिव बना के सीरीज़ प्रिंट करें या लूप से करें। तो लूप तो हमें आता है, हमें मेनली Recursion पे बात करनी है, क्योंकि हमने जो आगे के टॉपिक कवर करना है डेटा स्ट्रक्चर के, वो रिकर्सिव बेस्ड होंगे। ओके, तो अब आप देखिए कॉन्सेप्ट समझ में आया आपको कि यदि आप यूजर से लिमिट ले रहे हैं तो फिर उस फ़ंक्शन को रिकर्सिव ना बनाएँ जिसमें यूजर लिमिट एंटर कर रहा है, क्योंकि वो हमेशा फिर आपसे डेटा बार बार मांगेगा, है ना। तो हमने मेन को अब रिकर्सिव ना ना बना के मेन से केवल डिस्प्ले को कॉल किया, एन की वैल्यू हमने पास कर दी। अब आप देखिए, अब जब मैं डिस्प्ले को डिफाइन करता हूं, है ना, डिस्प्ले इंटीजर एन। अब ये एन क्यों लिया? क्योंकि ये कॉल बाय वैल्यू का कॉन्सेप्ट है। हमने एज अ पैरामीटर एक वैल्यू पास की है, तो रिसीव करने वाला जो होगा आर्ग्यूमेंट वो भी एक वैल्यू रिसीव करेगा। वेरिएबल के नाम सेम रखें या चेंज कर दें, that doesn't matter. लेकिन अब यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना आप, क्योंकि रिकर्सिव बेस्ड बनेगा तो फ़ंक्शन यही वाला कॉल होगा, और इस फ़ंक्शन का नेचर है कि ये आपसे एक वैल्यू एज अ पैरामीटर मांग रहा है, है ना। तो यहाँ से जब मैंने इसको कॉल किया तब तो मैंने आर्ग्यूमेंट पास कर दिया, चलो अपन कोड एग्जीक्यूशन देखते हैं। फर्स्ट टाइम पे मान लो मैंने एन की लिमिट दी फाइव, तो ये एन यहां से पास हुआ, इस एन की वैल्यू कितनी हो गई फाइव। अब यहां पर हमने स्टैटिक वेरिएबल लिया इंटीजर आई, इनिशियल वैल्यू कितनी ली वन, कंडीशन वही लगाई if I greater than N. लेकिन अब ध्यान देना यहां पर अब मैं सिंपली लिख रहा हूं रिटर्न, रिटर्न, एग्जिट नहीं लिखा, जबकि जब मैंने मेन को रिकर्सिव बनाया था तब मैंने एग्जिट लिखा था। यहां पर मैंने रिटर्न क्यों लिखा है? क्योंकि मुझे इस कंडीशन पर प्रोग्राम को टर्मिनेट नहीं करना है। एग्जिट अब आपके पूरे प्रोग्राम से बाहर कर देगा आपको। रिटर्न स्टेटमेंट आपने C में पढ़ा है अगर, तो आपको पता है रिटर्न केवल आपको फंक्शन से रिटर्न करके वापस ले आएगा, प्रोग्राम से रिटर्न नहीं करेगा या प्रोग्राम को टर्मिनेट नहीं करेगा। तो मुझे इस कंडीशन पे केवल डिस्प्ले से वापस आना है मेन में। ओके, तो इस कंडीशन पे हमने क्या लिखा, if I greater than N return else, या एल्स ना भी लिखें तो चलेगा, प्रिंटफ क्योंकि करली ब्रैकेट नहीं है तो एक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी। फिर हमने लिखा printf percentage d slash n comma i, i plus plus, ठीक है। अब ध्यान देना, again I call display function with the value n. अब ये एन क्यों? क्योंकि ये फंक्शन एज ए पैरामीटर एक वैल्यू रिसीव कर रहा है, तो इसका नेचर है ये जहां भी कॉल होगा, चाहे वो खुद में कॉल हो चाहे वो यहां से कॉल हो, आपको एक वैल्यू देनी पड़ेगी। तो मैंने उसी एन को दोबारा पास कर दिया, ये एन दोबारा एग्जीक्यूशन में आएगा, राइट। अब आप देखो, कई बार हम ये बोलते हैं Recursion के कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं। अगर आपने लूप पढ़ा है तो लूप का एडवांटेज ये है कि आपको इस एन को यहां से पास करना है, इसको बहुत ध्यान से समझना, इस एन को यहां से पास करके इस एन में वैल्यू एक बार रिसीव करना है, और आप लूप से ये वन टू एन वाली सीरीज प्रिंट कर सकते हैं। लेकिन यहां पर क्या हो रहा है आप देखो, अगर मैंने एन की वैल्यू फाइव पास की फाइव, अब आपको पता है अगर ये वेरिएबल डिक्लेयर हुआ है तो ये मेमोरी एलोकेट करेगा, दो या चार byte depend on the operating system. Suppose मैं चार बाइट कंसिडर करता हूं, राइट। तो फर्स्ट टाइम पे इस वेरिएबल ने चार बाइट की मेमोरी ली, एन क्या वैल्यू रिसीव करी इसने फाइव। अब मेरा काम इसके एक डिक्लेरेशन से भी हो सकता था, लेकिन अपन देखते हैं स्टैटिक I one से इनिशियलाइज हुआ, क्या आई की वैल्यू एन से ग्रेटर है? नहीं है। प्रिंटफ आई, क्या प्रिंट किया इसने? One. I plus plus I कितना हुआ? टू। दोबारा डिस्प्ले, अभी ये फंक्शन खत्म नहीं हुआ है, ध्यान देना, क्योंकि क्लोजिंग ब्रैकेट पे नहीं हुए। दोबारा ये डिस्प्ले फंक्शन अगर कॉल हुआ तो ये सेकेंड टाइम पे इस एन की वैल्यू को फिर एक नए एन में असाइन करेगा, और अगर ऐसा हुआ तो ये एन तो अभी ऑलरेडी मेमोरी में है, अगेन एक और एन डिक्लेयर होगा फोर बाइट का with the same value five.
ये सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, क्योंकि ये एन अभी मेमोरी से बाहर नहीं हुआ है, क्योंकि आपका मेन आपका डिस्प्ले फ़ंक्शन अभी टर्मिनेट नहीं हुआ है ना तो इसका स्कोप कब तक है? इस एन का, जब तक आपका प्रोग्राम चल रहा है। तो जब ये डिस्प्ले फ़ंक्शन दोबारा कॉल हुआ तो again it declare a new variable n with the value five मतलब ऑलरेडी ये चार बाइट का वेरिएबल मेमोरी में है, लेकिन फिर से उसने एक और नया वेरिएबल डिक्लेयर किया फोर बाइट का और उसको वैल्यू असाइन करी फाइव ठीक स्टैटिक के कारण ये तो टू ही रहेगा। टू अब कंडीशन जो चेक हो रही है वो इस एन को लेके हो रही है। Two greater than five false क्या प्रिंट किया इसने? Two I plus plus I कितना हुआ? थ्री सीधा कॉन्सेप्ट अगेन अब ये एन फिर से पास हुआ, फिर एक एन आया। अगेन फोर बाइट फाइव अब तीसरी बार प्रोग्राम इस एन को लेके एग्जीक्यूशन करेगा। Three greater than five false three print हुआ। I plus plus four again n five four greater than five false print f i four I plus plus five again n five five greater than five false five I plus plus six again n five मतलब एक ही वेरिएबल ने one two three four five six time memory allocate की है। सिक्स टाइम पे six greater than five that is false return program वापिस आया और उसने गेट सी एच के कारण मेन को होल्ड कर दिया। यहाँ पर यह Recursion बेस्ड प्रोग्राम सही नहीं है, पर हमें Recursion पढ़ना है मेनली तो Recursion के ड्रॉबैक भी है। हमेशा ये सजेस्ट किया जाता है कि यदि प्रोग्राम नॉन रिकर्सिव बन रहा है तो उसको नॉन रिकर्सिव बनाओ, क्योंकि इस तरीके की एप्लीकेशन में स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी? क्योंकि आप देखिए ना same variable six time memory allocate कर रहा है। गॉट my point और वो तो इसलिए क्योंकि मैंने लिमिट फाइव दी है। यदि मैं लिमिट 50 देता तो same variable allocates 50 time inside the memory four byte four byte four byte four byte four byte four byte and that is no doubt drawback लेकिन यहाँ पर मेरा मेजर कंसर्न आपको Recursion समझाना था कि यदि आप यूज़र से लिमिट एंटर कर रहे हैं तो फिर मेन को रिकर्सिव ना बना के आपको एक फ़ंक्शन को रिकर्सिव बनाना पड़ेगा। और जब इस फ़ंक्शन को आप रिकर्सिव बनाएँगे तो इस एग्जांपल में नो डाउट सेम वैल्यू आप पास कर रहे हैं। इसके लॉजिक और भी हो सकते हैं कि बजाय i greater than n check करने के मैं चेक कर लेता हूँ if i sorry if n equal to equal to zero जब तक एन ज़ीरो ना हो जाए, फिर यहाँ से एन पास ना करके एन माइनस वन पास कर दिया तो पहली बार ये फाइव होगा, फिर फोर होगा, फिर थ्री होगा, फिर टू होगा, फिर वन होगा, फिर ज़ीरो होगा। लेकिन वेरिएबल तो बार बार मेमोरी एलोकेट करेगा ना। गॉट my point तो ये है Recursion का एग्जाम्पल लेकिन कब? जब आप यूज़र से लिमिट लेके एप्लीकेशन बना रहे हैं। तो ऐसे केस में आप फिर इस तरीके के कोड को लिखेंगे। लेकिन नो डाउट हमारा जो ट्री के कॉन्सेप्ट होंगे, वहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी डिफरेंट होंगी, लेकिन कॉन्सेप्ट यही होगा Recursion.
ट्री का क्रिएशन हमारा रिकर्सिव बेस्ड एप्लीकेशन होगा। इन ऑर्डर के नो डाउट हम रिकर्सिव बेस्ड और नॉन रिकर्सिव बेस्ड दोनों एप्लीकेशन देखेंगे, but most of the time we go for this recursion concept. So I request all of you that आप पहले Recursion को बहुत अच्छे से समझे। मैंने एक एग्जांपल यहां पर लिया है, ठीक है, आप इसके और भी एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, आप ट्राई करिए। Factorial of number, reverse of number, ये वो प्रोग्राम है जिनको आप रिकर्सिव बेस्ड बना सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं असाइनमेंट देता हूं, चलो आपको फैक्टोरियल ऑफ नंबर, इसको आपने लूप से पढ़ा है, but try to do this with Recursion. आप एक बार ट्राई करिए, अदरवाइज नेक्स्ट क्लास में हम तो बात करेंगे, ठीक है। लेकिन जब ट्राई करें तो खुद का लॉजिक लगाएं, है ना। अदरवाइज आपने गूगल पे देख लिया फैक्टोरियल रिकर्सिव एप्लीकेशन और खुश हो गए, तो वो कोई कोडिंग नहीं है फिर, है ना। आप खुद का लॉजिक सोचें कि एक फैक्टोरियल ऑफ नंबर मुझे इसी कॉन्सेप्ट से बनाना है, how I can do this, कैसे हम इसको रिकर्सिव बेस्ड बना पाएंगे। रिवर्स ऑफ नंबर, एक नंबर का रिवर्स कैसे फाइंड आउट करेंगे हम, रिवर्स ऑफ नंबर। ये सारे प्रोग्राम आपने C में लूप से पढ़े हैं, लेकिन मैं आपसे बोल रहा हूं आप इनको लूप की बजाय Recursion से ट्राई करें। एक बार आप ट्राई करें, अदरवाइज हम तो देखेंगे इसको। Okay, so I hope you guys can understand recursive when data entered by the user, कि एक फंक्शन रिकर्सिव किस तरीके से बनेगा अगर आप यूजर से लिमिट ले रहे हैं। Okay, if you have any doubt just mention in comment section, बिल्कुल हम आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, लेकिन एक बार इसको आप समझिए ढंग से, ठीक है। Okay, thank you.